I sketch on an atlas on the lake's skin. Drift past wood as
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है raju kewat और आप देख रहे हैं Robot Memory. तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपनी वेबसाइट या ब्लॉग का एसईओ कैसे करें ताकि वो गूगल के टॉप रैंकिंग में आ सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
फ्रेंड, पिछली वीडियो में हमने कुछ टॉपिक्स लिए थे जिन्हें हमने कवर किया था कि Advanced seo के लिए आपको कौन-कौन से स्टेप उठाने पड़ेंगे। तो फ्रेंड, इस वीडियो में भी हम कुछ टॉपिक्स कवर करेंगे। फ्रेंड, इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे उस पर इनको वेबसाइट या ब्लॉग पर कैसे इम्प्लीमेंट करना है वो देखेंगे। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम इन सब टॉपिक्स के बारे में जानेंगे। तो चलिए देखते हैं। First, start title tag with your keyword. Friend, जो आप टाइटल लिखते हैं पोस्ट का उसे किसी कीवर्ड से स्टार्ट करें। जैसे मेरा कीवर्ड है ऑन पेज एसईओ गाइड, तो फ्रेंड इसको मैं फर्स्ट रखूंगा अपने टाइटल में। फ्रेंड, सेकंड नंबर पर है एसईओ फ्रेंडली यूआरएल। तो फ्रेंड, आपका जो यूआरएल है उसमें कुछ नंबर्स, डेट, कैटेगरी ये सब ऐड हो जाते हैं। इनको हटाकर आपको जो कीवर्ड है या जो टाइटल है उसको रखना है। जैसे मेरा, जैसे मेरा ब्लॉग है robot memory blog post dot com, तो फ्रेंड इसमें जो डेट ऐड हो गई हैं इनको हटाकर अलग कर देंगे। तो फ्रेंड, तीसरे नंबर पर है add modifiers to your title. तो फ्रेंड, जो कुछ वर्ड होते हैं जिन्हें हमें टाइटल में ऐड करना चाहिए, जैसे बेस्ट, रिव्यू, टॉप, ईयर्स, इस टाइप से आप लिख सकते हैं। जैसे ऑन पेज seo 2019, best on page SEO। तो फ्रेंड, इस टाइप से आप वर्ड ऐड कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पर है wrap your title in any H one tag. Friend, आप जो टाइटल लिखते हैं उसे एच वन टैग में लिखें। जैसे मेरा टाइटल है on page SEO by robot memory, तो फ्रेंड इस टाइटल को मैं एच वन टैग में लिखूंगा। फ्रेंड, फिफ्थ नंबर पर है dissolve with multimedia. Friend, photo या वीडियो द्वारा आपको विजिटर को सिंपल स्टेप में समझाना है और बहुत सारी फ़ोटो ऐड कर कर आप समझा सकते हैं, फ़ोटो में दिखा सकते हैं किसी चीज़ को करें या जो आप बताना चाह रहे हैं। जैसे इस पिक्चर में मोबाइल फीचर के बारे में दिख रहा है।
छठवें नंबर पर है brief sub heading in H two tag. Friend, H two tag में आपको सब हेडिंग लिखना है, जैसे एग्जांपल के लिए best on page SEO by robot memory. तो फ्रेंड इसको मैं सब हेडिंग में लिखूंगा। फ्रेंड सातवें नंबर पर है drop your keyword in first hundred word. जो फ्रेंड पोस्ट लिखते हैं उनके जो फर्स्ट हंड्रेड वर्ड होते हैं उनमें अपने कीवर्ड को ऐड करना है। जैसे मेरी एक पोस्ट है उसमें मैं एसईओ के बारे में बता रहा हूँ, तो फ्रेंड जो फर्स्ट हंड्रेड वर्ड होंगे उसमें कीवर्ड को ऐड करेंगे। फ्रेंड एग्जांपल के लिए ये देखिए। तो फ्रेंड आठवें नंबर पर है रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन। तो फ्रेंड आपकी जो साइट की डिज़ाइन है वो ऐसी होनी चाहिए कि सभी के लिए हो, टैबलेट के लिए, मोबाइल के लिए, लैपटॉप के लिए, पीसी के लिए, जो सभी में अच्छी तरह से खुल सके और दिख सके। फ्रेंड नौवें नंबर पर है यूज़ आउटबाउंडिंग लिंक्स। फ्रेंड आपको अपनी पोस्ट में जो बाहर की वेबसाइट हैं उनके लिंक्स देने हैं। जैसे एग्जांपल के लिए इस पोस्ट में विकिपीडिया, याहू, अमेजोन। तो फ्रेंड ऐसे ही आपको अलग-अलग वेबसाइट के लिंक्स अपनी पोस्ट में देने हैं। तो फ्रेंड दसवें नंबर पर है इंटरनल लिंक्स। तो फ्रेंड आपकी जो और भी पोस्टें हैं वेबसाइट पर उनके लिंक्स अपनी जो पोस्ट लिख रहे हैं उस पोस्ट में दें। तो फ्रेंड एग्जांपल के लिए ये देखिए। तो फ्रेंड ग्यारहवें नंबर पर है बूट साइट स्पीड। तो फ्रेंड आपको अपनी साइट की स्पीड को इंक्रीज करना है। इसके लिए बहुत सारे ऑनलाइन टूल होते हैं जिन्हें आप साइट स्पीड चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड अभी हम इन सब टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। तो फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो से हम इन सब के प्रैक्टिकल वीडियो होंगे, जिनमें नेक्स्ट वीडियो में हम इन सब के प्रैक्टिकल करेंगे। तो फ्रेंड वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.